om shanti. हमारा बाबा का पुराना चैनल जिस पर सेवा चलती थी वह डिलीट हो चुका है, इसलिए अब इस नए चैनल से सेवा प्रारंभ की है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.
om shanti. आज दिनांक 19 january 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया और लवलीन स्थिति का अनुभव करो के लिए जो पॉइंट दिया उसका मनन करेंगे। बाबा वरदान में बोले, व्यक्त भाव की आकर्षण से परे अव्यक्त स्थिति का अनुभव करने वाले सर्व बंधन मुक्त भाव। आज बाबा हम बच्चों को सर्व बंधनों से मुक्त भाव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, व्यक्त भाव की आकर्षण से परे अव्यक्त स्थिति का अनुभव करने वाले सर्व बंधन मुक्त भाव। डिटेल में बाबा बोले, प्रवृत्ति में रहते बंधन मुक्त बनने के लिए संकल्प में भी किसी संबंध में अपनी देह में और पदार्थों में फंसना नहीं। संकल्प में भी कोई बंधन आकर्षित ना करे, क्योंकि संकल्प में आएगा तो संकल्प के बाद फिर कर्म में भी आ जाएगा। इसलिए व्यक्त भाव में आते भी व्यक्त भाव की आकर्षण में नहीं आना, तब ही न्यारी और प्यारी अव्यक्त स्थिति का अनुभव कर सकेंगे। अव्यक्त स्थिति का अनुभव करने के लिए बाबा युक्ति बताते, संकल्प में भी आकर्षण मुक्त, बंधन मुक्त, जिसकी बाबा ने हमें अनेक युक्तियां बताई हैं कि खुद को ट्रस्टी समझो, खुद को मेहमान समझो, खुद को निमित्त समझो कि मैं इस नए संगम युग के श्रेष्ठ मर्जीवा जन्म में पिता परमात्मा द्वारा अवतरित श्रेष्ठ ब्राह्मण आत्मा हूं। मैं बाबा के कर्म करने के लिए इस धरा पर अवतरित हुई हूं। तो बाबा का कर्म करने के लिए अवतरित होना अर्थात मैं आत्मा किसी भी बंधन से, संबंध से न्यारी हूं, मुझे सेवा अर्थ निमित्त बनाया है। तो ट्रस्टी होकर कर्म करना है, मेहमान समझना है और जितना जितना हो सके इस प्रकृति अर्थात देह से अपनी बुद्धि को उपराम रखना है, क्योंकि अव्यक्त स्थिति न्यारी प्यारी स्थिति अर्थात फरिश्तापन। तो <laughs> बाबा कहते हैं फरिश्तों के पांव धरती पर नहीं होते, वे सदा उपराम रहते हैं। उपराम रहकर संपूर्ण संपन्न बनकर उस पिता परमात्मा से सर्व शक्तियां धारण कर, सर्व गुण धारण कर, सर्व आत्माओं की इच्छा मनोकामनाएं पूर्ण करने का श्रेष्ठ कर्तव्य करती हैं। तो सदा कोई सेवा हो, कोई भी कार्य हो, कोई भी संबंध में आना हो, तो सदा खुद को न्यारा और प्यारा फरिश्ता अनुभव करना है, हर आकर्षण से मुक्त रहना है। तो बाबा आज इसकी महीन मत दे रहे हैं कि संकल्प में भी आकर्षण ना हो। संकल्प में आकर्षण होगी तो वह कर्म में जरूर आएगा और कर्म फिर बंधन बन जाएगा। तो कर्म के बंधन से मुक्त, संबंध से मुक्त, देह से मुक्त, देह की दुनिया से मुक्त रहने के लिए खुद को अव्यक्त फरिश्ता अनुभव करते रहना है, न्यारा और बाप का प्यारा बन जाना है। जिसकी युक्ति बाबा ने बताई, निराकारी, निर्विकारी, निरंकारी। तो जितना जितना निराकारी स्थिति में रहेंगे उतना उतना पिता परमात्मा के प्यारे रहेंगे। जितना जितना आकारी स्थिति में रहेंगे उतना उतना तीव्र पुरुषार्थ कर सकेंगे, सेवा कर सकेंगे। और जितना जितना निर्विकारी अर्थात इस पांच तत्वों की दुनिया से उपराम न्यारे, कमल फूल समान पिता परमात्मा के प्यारे। तो बाबा का अंतिम समय का सूत्र निराकारी, निर्विकारी, निरंकारी। इस बात को स्मृति में रखकर कर्म करने की बाबा ने हमें श्रीमत दी है। जो, जो बच्चे इस जो बच्चे इन तीनों स्टेजों को स्मृति में रख कर्म करेंगे वे बाबा का राइट हैंड बनकर रहेंगे, सदा न्यारे और प्यारे रहेंगे, फरिश्ता बनकर सारे विश्व की सेवा कर विश्व कल्याणी बन सकेंगे। तो बाबा ने आज हम बच्चों को जो वरदान दिया, न्यारी और प्यारी स्थिति का अनुभव करो, तो ऐसी अव्यक्त स्थिति बनाना है, ब्रह्मा बाप समान बनना है। स्लोगन में बाबा बोले, बाप के सहारे का अनुभव करना है तो हद के किनारों का सहारा छोड़ दो।
बाप के सहारे का अनुभव करना है तो हद के किनारों का सहारा छोड़ दो। अर्थात जब हम बच्चे एक पिता परमात्मा के बनते हैं तो फिर बाबा कहते सर्व संबंध मुझसे अनुभव करो, सर्व प्राप्तियां मुझसे अनुभव करो, क्योंकि बाबा न्यारा है, प्यारा है, निर्बंधन है, जब भी बुलाओ जब हाजिर है, जो भी प्राप्ति करना चाहो प्राप्ति कर लो, क्योंकि अखुट भंडारे हैं, अखुट भंडारों का हमें बाबा मालिक बनाता है। तो फिर किसी और सहारे की आवश्यकता रहती नहीं है। ब्राह्मण जीवन का गायन भी है, पाना था सो पा लिया, अब रहा क्या पाने को। लवलीन स्थिति का अनुभव करने के लिए बाबा ने पॉइंट दिया, परमात्मा प्यार में सदा लवलीन खोए हुए रहो तो चेहरे की झलक और फलक अनुभूति की किरणें इतनी शक्तिशाली होंगी जो कोई भी समस्या समीप आना तो दूर, लेकिन आंख उठाकर भी नहीं देख सकती। किसी भी प्रकार की मेहनत अनुभव नहीं होगी। परमात्मा प्यार में सदा लवलीन खोए हुए रहो तो चेहरे की झलक और फलक अनुभूति की किरणें इतनी शक्तिशाली होंगी कि कोई भी समस्या समीप आना तो दूर की बात, आंख उठाकर भी देख नहीं सकती। किसी भी प्रकार की मेहनत अनुभव नहीं होगी। जो बच्चे सर्वशक्तिमान पिता को अपना साथी सहयोगी बनाकर रखते हैं, उसकी छत्र छाया में रहते हैं, उन बच्चों पर कैसा भी माया का रूप हो, कैसी भी प्रकृति की समस्याएं हो, कैसी भी परवश आत्माओं का व्यवहार हो, हर परिस्थिति में वे बच्चे पिता परमात्मा की याद की लगन में मगन रहकर सदा उमंग उत्साह में रहते हैं। उन्हें कोई भी परिस्थिति डगमग अर्थात हलचल में ला नहीं सकती। तो आज दिन भर बाबा ने कहा, लवलीन स्थिति का अनुभव करो, बाबा के प्यार में समाये रहो, सर्व प्राप्तियों की स्मृति में रहो, तो माया से मुक्त रहे। एक पिता परमात्मा की याद में उमंग उत्साह में मेहनत मुक्त बन जाएंगे। अच्छा, om shanti.
om shanti. हमारा बाबा का पुराना चैनल जिस पर सेवा चलती थी वह डिलीट हो चुका है, इसलिए अब इस नए चैनल से सेवा प्रारंभ की है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.